Namskar dosto, ramkailash yadav दोस्तों, pratapgarh blogs में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करने वाला हूं कि आप देख पाएंगे यहाँ पर भिंडी की बुआई किया गया था। भिंडी बुआई करने के 5 दिन बाद बारिश हो गया और आज लगभग इसे 11 दिन हो चुका है, लेकिन अभी तक इसमें आपको देखने को मिलेगा कहीं भी अंकुरित नहीं दिख रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ घास फूस जो है दिख रही हैं। तो ये कितने दिन बाद अब जो है अंकुरित होगा या अंकुरित नहीं होगा, हमें करना क्या चाहिए जिससे कि अंकुरित हो जाए, तो सब कुछ आपको इस video में बताया जाएगा। वीडियो को लाइक जरूर करें, ऐसा वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट जरूर करें। अगर किसान भाइयों देखा जाए कि भिंडी की बुआई करने के बाद कभी कभी ऐसा हो जाता है कि बारिश हो जाती है, तो बारिश से क्या है सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है, जब बारिश के बाद कभी-कभी अंकुरण निकलता है, कभी-कभी पौध निकलता है, कभी-कभी नहीं भी निकलता है। उसका रीजन क्या है, देखिए जिस तरह बारिश हो गया उसके बाद आज इसे 11 दिन हो गए, आप देख लीजिए ये बिल्कुल ठक्कर हो गई है, पत्थर जैसे। मिट्टी ऊपर भी डिपेंड करता है। अब ये पत्थर को फोड़कर कहाँ से निकलेगी, इतना ये कड़क हो चुका है। देखिए ये इतना कड़क हो चुका है कि यहाँ पर कैसे आएगा, हम्म? इसको तोड़ ही नहीं सकता जो अंकुरण होगा। तो उसके लिए क्या है, हमें इसे थोड़ा जहाँ पे, जहाँ पर इसको अपने बुआई किया है उस जगह पर इसको खींचना होगा। जैसे कि हम यहाँ पर निकालना चाहूंगा, जैसे कि यहाँ पर हम दिखाना चाहूंगा थोड़ा, देखिए कि यहाँ पर बीज जो है कहाँ पर है, हम आपको दिखाना चाहूंगा। इस तरह से आप बीज को भी देख सकते हैं कि बीज जो है यहाँ पर, अ, जमाव लिया है या नहीं लिया है, तो उससे भी एक पता चल जाता है। बीज आप देखिए, ये रहा बीज, यही है भिंडी का, देख लीजिए ये रहा बीज, जैसे था वैसे ही है। तो एक गलती जो किसान भाई कर देते हैं कि भिंडी की बुआई डायरेक्ट कर देते हैं बिना भिगोए, तो ऐसा आप लोगों को नहीं करना है। जब भी आप भिंडी की बुआई करें तो इसे लगभग 12 से 18 घंटे के लिए भिगो दीजिए। भिगोने के बाद थोड़ा सुखा लीजिए एक आध एक दो घंटे, उसके बाद फिर बुआई करें, तब जो है जमाव बढ़िया होता है। और अगर बारिश होने के बाद ऐसा समस्या है, जैसे आप इधर बुआई कर दिए, इसका बीज को बुआई किए, तो ये देखिए परत बहुत सख्त हो गया है, तो इस परत को फोड़ कर नहीं निकल पाएगी। तो जैसे आप देख लीजिएगा, जैसे अगर परत सख्त हो गया है तो जहां पर भिंडी की बुआई की है उसको थोड़ा ऐसे खींचा दीजिए, यानी उसको वहां पर जगह खाली कर दीजिए, तो उस समय क्या है कि बढ़िया से फिर से जमाव हो जाता है। ऐसा भी देखा जाता है ज़्यादा समय बीत जाने के बाद जो यहाँ पर भिंडी होती हैं नीचे पड़े पड़े सड़ भी जाते हैं। तो इसके लिए क्या है कि, अ, सबको ध्यान रखना पड़ता है। अगर मिट्टी सही है, कैसी है, मिट्टी ऊपर डिपेंड करता है। जो बहुत सख्त हो गया है ये, या तो निकलना थोड़ा मुश्किल हमें लग रहा है, क्योंकि आप इसको थोड़ा खिंचा देंगे, थोड़ा हो सकता है कि अंकुरण निकले। अगर नहीं निकलता तो फिर से आपको बुआई की ज़रूरत पड़ सकती है। तो आप थोड़ा राह देख सकते हैं, मान लो दस दिन, पंद्रह दिन, ग्यारह दिन हो गया है, पंद्रह दिन, सोलह दिन तक, इतने दिन के अंदर अंकुरण निकल जाना चाहिए। अगर नहीं निकलता तो इसको फिर से जुताई करके आपको बीज फिर से लगाना पड़ सकता है। या जो है आप इसे एक बार थोड़ा जहाँ पर बीज की बिजाई की है वहाँ पर इसको थोड़ा फोफर कर दीजिए, थोड़ा खींचा कर किसी से, तो हो सकता है बीज निकल जाए। तो ऐसा समस्या देखने को मिल जाता है। और मिट्टी ऊपर डिपेंड करता है, मिट्टी बलुई है कि दोमट है या बहुत सख्त मिट्टी है, तो मिट्टी ऊपर भी डिपेंड करता है। तो इसी तरह से आप भी किसान भाइयों कर सकते हैं और इसी तरह से बुआई करें कि भिगोने के बाद ही करें। अभी क्या है कि अभी मौसम ठीक ठाक है, अभी फरवरी चल रही है, फरवरी में बढ़िया जमा होगा। जो भी बुआई नहीं किए हैं वो भी भिंडी की बुआई अभी कर सकते हैं। और किसान भाइयों जो भी यहाँ पर देखिए, यहाँ मिट्टी ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर दब रहा है, जो भी बारिश हुआ था यहाँ पर देखिए मिट्टी दब रही है, लेकिन यहाँ की मिट्टी सख्त बहुत हो चुकी है, जिससे कहीं मेड़ बांध दिया जाए, मिट्टी पर भी फर्क पड़ जाता है। बाकी की अभी जमाव की अगर हम बात करें, अगर फरवरी महीने में बुआई जो करना भी चाहते हैं तो छः से आठ दिन, दस दिन या बारह दिन के अंदर अंदर जो है जमाव हो जाता है। तो किसान भाइयों, हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। थैंक दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।